विदेशों में सोयाबीन डिगम का भाव टूटने तथा पामोलिन के महंगा होने से दिल्ली तेल तिलहन बाजार में बीते सप्ताह सोयाबीन तेल, सी पी ओ और पामोलिन तेल, बिनौला तेल सहित sarson और मूंगफली तेल तिलहन के भाव में गिरावट के साथ बंद हुए। सूत्रों ने बताया है कि बीते सप्ताह sarson दाने का भाव दस रुपए घटकर आठ हजार नौ सौ सत्तर से आठ हजार नौ सौ पिचानवे रुपए प्रति क्विंटल रह गया, जो पिछले सप्ताहांत आठ हजार नौ सौ पिछहत्तर से नौ हजार पांच रुपए प्रति क्विंटल था। sarson दादरी तेल का भाव पिछले सप्ताहांत के मुकाबले डेढ़ सौ रुपए टूटकर समीक्षाधीन सप्ताहांत में सत्रह हजार आठ सौ रुपए क्विंटल रह गया। दूसरी ओर समीक्षाधीन सप्ताह में सोयाबीन दिल्ली के भाव तीन सौ रुपए, सोयाबीन इंदौर के भाव साढ़े तीन सौ और सोयाबीन डिगम के भाव चार सौ रुपए के नुकसान दर्शाते बंद हुए। समीक्षाधीन सप्ताहांत में बिनौला तेल और मूंगफली की नई फसल की आवक शुरू होने के बाद मंडियों में भाव टूटने से मूंगफली का भाव समीक्षाधीन सप्ताहांत में पचास रुपए टूटकर छह हजार पचास से इकसठ सौ पैंतीस रुपए क्विंटल पर बंद हुआ। मूंगफली गुजरात का भाव पचास रुपए की हानि के साथ तेरह हजार सात सौ पचास रुपए क्विंटल पर बंद हुआ, जबकि मूंगफली सॉल्वेंट रिफाइंड का भाव दस रुपए की गिरावट के साथ दो हजार पाँच से इक्कीस सौ तीस रुपए प्रति टिन पर बंद हुआ। जाड़े की कमजोर मांग और पामोलिन के महंगा होने से समीक्षाधीन सप्ताहांत में सी पी ओ का भाव दो सौ तीस रुपए की गिरावट के साथ ग्यारह हजार दो सौ रुपए क्विंटल रह गया, जबकि पामोलिन दिल्ली के भाव एक सौ अस्सी रुपए की हानि दर्शाते बारह हजार आठ सौ रुपए और पामोलिन कांडला तेल के भाव दो सौ रुपए की हानि दर्शाते हुए ग्यारह हजार छह सौ पचास रुपए क्विंटल पर बंद हुए। समीक्षाधीन सप्ताहांत में बिनौला तेल का भाव तीन सौ रुपए की गिरावट के साथ बारह हजार पांच सौ रुपए क्विंटल पर बंद हुआ था। बाजार के जानकार सूत्रों का कहना है कि विदेशों में सूरजमुखी की अच्छी फसल होने की खबर से सोयाबीन के भाव लगातार टूट रहे हैं। इस वजह से सोयाबीन डिगम का आयात भाव चौदह सौ अस्सी डॉलर से घटकर चौदह सौ बीस डॉलर प्रति टन रह गया है। सोयाबीन डिगम का भाव टूटने का असर सोयाबीन के बाकी तेलों पर भी हुआ और इनके भाव समीक्षाधीन सप्ताह में नरमी के साथ बंद हुए। सूत्रों ने कहा है कि सोयाबीन रिफाइंड और सूरजमुखी के सस्ता होने के कारण सी पी ओ और पामोलिन तेल की मांग लगातार घट रही है। देश में जाड़े के दिनों में सी पी ओ की मांग घट जाती है और इस कारण भी समीक्षाधीन सप्ताह में गिरावट देखने को मिली। सूत्रों ने कहा है कि समीक्षाधीन सप्ताह में सामान्य कारोबार के बीच मूंगफली तेल तिलहन के भाव गिरावट के साथ बंद हुए। छुट्टियों के कारण कम कारोबारी सत्र वाले सप्ताह के दौरान मूंगफली पर गिरावट का असर मंगलवार को अधिक स्पष्ट होगा, जब गुजरात में मंडियां खुल जाएंगी।
देश में जाड़े का मौसम और शादी विवाह के सीजन के दौरान sarson की मांग बढ़ने की उम्मीद है और इस बार किसानों ने sarson खेती का रकबा भी बढ़ाया है, जिससे इसकी पैदावार बढ़ सकती है। मंडियों में बिनौला की नई फसल की आवक बढ़ने और मूंगफली के सस्ता होने के कारण समीक्षाधीन सप्ताह में बिनौला तेल में गिरावट आई। सूत्रों ने कहा है कि बाकी तेलों के भाव सस्ते होने से sarson की मांग घटी है, लेकिन बाजार में sarson खली की स्थानीय मांग है। दिवाली के मुहूर्त कारोबार के दिन सलोनी शमशाबाद में sarson की खरीद का भाव अधिक भार सहित नौ हजार तीन सौ इक्कीस रुपये क्विंटल रहा था। Bureau report, Market Times T V.